Hello everyone, UP NHM भर्ती ट्वेंटी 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 वन का पर्टिकुलर नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। इस नोटिफिकेशन में 2700 प्लस 1400 ऑफिशियल जो वैकेंसीज निकाली गई थी उसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। इसमें इसमें ऑफिशियल एग्जामिनेशन डेट्स जो कि दो फेजेस में रखी गई हैं, फ़ेज़ वन और फ़ेज़ टू। साथ ही इसमें एक Syllabus भी दिया गया है, जिस जिस पर्टिकुलर सब्जेक्ट वाइज आपको क्या पढ़ना है, क्या चीज़ें हैं, कौन कौन सा सब्जेक्ट पढ़ना है, इसकी पूरी जानकारी इसमें दी हुई है। आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन निवेदन है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही शेयर करना ना भूलें। जैसा कि आपके सामने मैंने सैम्स अलायंस मैनेजमेंट सर्विसेज की ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन कर लिया है। यहाँ पर जैसे ही आप देखेंगे लेफ़्ट साइड पर एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है UP NHM के माध्यम से। इसमें दिया हुआ है कि recruitment for 1400 plus and 2700 plus contractual vacancies for state divisional district block level block national health mission Uttar Pradesh का पर्टिकुलर नोटिफिकेशन है। इस कॉल करते ही यहाँ पर एक नोटिफिकेशन आ जाता है written test schedule and syllabus. इसमें जब इसमें आप लोग को पर्टिकुलर Syllabus और शेड्यूल की पूरी जानकारी इसमें दी हुई है। Follow the link for written test schedule and syllabus for 1400 and 2700 contractual vacancies under the UPNHM. आपके इसमें दिया हुआ पर्टिकुलर 2700 और उसके पर्टिकुलर वैकेंसीज का Syllabus और सारे रिटन टेस्ट की जानकारी पूरी इसमें दी हुई है। आइए इसको देखते हैं ये क्या है। जैसा कि आपके सामने मैंने पर्टिकुलर नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लिया है जो कि national health mission Uttar Pradesh के द्वारा निकाला गया है। Written test schedule and syllabus of twenty fourteen hundred and twenty seven block and new contractual vacancies under national health mission का पर्टिकुलर नोटिफिकेशन है। शेड्यूल रिटन टेस्ट जो है इसमें दिया हुआ है twenty four January two thousand twenty twenty one and February fourteenth twenty one two thousand twenty one में ये particular examination schedule written test का दे दिया गया है।
जैसा कि यहाँ पर दिया गया है, ये फेज, ये रिटन टेस्ट शेड्यूल है। इसमें रिटन टेस्ट फेजेस ये दो फेजेस में करे गए हैं। फेज़ वन में, फेज़ वन में भी आपके दो एग्जामिनेशन हैं, 10 से 12 बजे का, मतलब फर्स्ट संडे को 24 तारीख को जो है तो, आ, वो पहला फेज़ है 10 से 12 बजे का फर्स्ट सेशन, दूस-, उसी में सेकंड सेशन का है 12 से 4 बजे तक का। इसी तरीके से सेकंड फेज़ का है, वो भी संडे को है, चौदह, चौदह फरवरी 2021 को है। इसमें सेकेंड फेज में फर्स्ट सेशन का 10 से 4, अरे 10 से 12 सॉरी, और 2 से 4 सेकेंड सेशन का है। जो भी आपके रिटन एग्जामिनेशन होंगे उसकी कोई अदर सिटीज़ में नहीं होंगे, वो सिर्फ लखनऊ में ही उसको ऑर्गेनाइज किया गया है। नोट दिया हुआ है, written test, general instruction guidelines and other details are uploaded shortly. Admit card for all eligible candidate shall be enabled and download in 7 days before the examination of particular. कौन सी साइट से आप डाउनलोड कर सकते हो? SAMS dot co, को डॉट इन पे आप उसको डाउनलोड कर सकते हो। जैसा कि ये फेज़ वन का पर्टिकुलर है, फेज़ वन में 2700 पर्टिकुलर वैकेंसीज का है। इसमें एनसीडी कम्युनिटी, कम्युनिटी नर्स है, इसमें एनसीडी पोजीशन आपकी, अ, कम्युनिटी नर्स का है। फिर आपका इसमें क्वेश्चन टोटल पेपर वन है, पेपर वन में क्वेश्चन फर्स्ट आएँगे। टोटल आपका यह है, Syllabus में है आपका 30% of logistical verbal awareness, 70% of domain of specific question, midwifery and obstetrical nursing and community health nursing, critical care, emergency care, fundamental of nursing, communicable disease, pharmacology, first aid, आपका पीडियाट्रिक नर्सिंग एडमिनिस्ट्रेशन, अदर्स का पर्टिकुलर इसमें एग्जाम, एग्जाम में क्वेश्चंस आएँगे। इसी प्रकार आपका सेकंड है एनसीडी एम एनएचएमपी का साइकेट्रिक पोस्ट, साइकेट्रिक नर्स की पोस्ट है। एनसीडी एन, एनएमएचपी जनवरी, जनवरी 2024 को होगा। फर्स्ट पेपर है, 100 क्वेश्चंस आएँगे। शिफ्ट आपकी 10 टू 12 में आपका इसमें Syllabus दिया हुआ है। 30% क्वेश्चंस logical reasoning verbal के होंगे, जनरल अवेयरनेस के होंगे, 70% specific question midwifery, obstetric, gynaec and critical, critical care, emergency, fundamental, medical surgical, pharmacology, nutrition, first aid and station etcetera particular इसमें क्वेश्चंस सेम पहले वाले के जैसे इसमें भी सेम क्वेश्चंस आएँगे। फिर इसी तरीके से आपका चाइल्ड चाइल्ड हेल्थ से रिलेटेड स्टाफ नर्स की वैकेंसी है C H C S N N R C से रिलेटेड है, इसका भी 24 तारीख को एग्जाम है, 100 क्वेश्चंस आएँगे, इसका भी फर्स्ट शिफ्ट में होगा। तो इसमें भी सिलेबस जो है क्वेश्चन आपका लॉजिस्टिक रीजन रीजनिंग, आपका general awareness seventy seventy percent domain specific question, midwifery obstetric same आपका इसमें है, बस इसमें nursing administration and ward management भी इसमें इसमें पहले ही जैसा सेम ये जो इसमें है वही इसमें इक्वल है, सारे क्वेश्चंस एक जैसे हैं। फिर इसी प्रकार आपका फोर्थ है, इसमें चाइल्ड हेल्थ का स्टाफ नर्स है, C H S N particular है, पेपर आपका फर्स्ट है और हंड्रेड मार्क्स के एम सी क्यू क्वेश्चंस आएँगे। इसमें भी पर्टिकुलर सेम पर्टिकुलर Syllabus है, general awareness and current affair और सब इसमें सेम सारे के सारे सेम क्वेश्चंस हैं। फिर चाइल्ड हेल्थ इसमें है, इसमें पर्टिकुलर ट्वेंटी फोर्थ जनवरी टू थाउजेंड ट्वेंटी वन को है, first paper hundred M C Q questions आएँगे, सेम इसमें भी सेम क्वेश्चंस हैं, सारे Syllabus सेम इसमें दिया हुआ है, सेम Syllabus है इसका भी, चाहे one two one two fifth आपका पर्टिकुलर Syllabus सेम रखा गया है। फिर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल स्ट्रेंथनिंग में स्टाफ नर्स है, डी एच एन एस आपका पर्टिकुलर है, सेम ट्वेंटी फोर्थ को है, आपका शिफ्ट भी सेम है टेन टू ट्वेल्व और Syllabus आपका भी इसका सेम सेम रखा गया है। इसी तरीके से नेक्स्ट जो पर्टिकुलर पोस्ट है district hospital and strengthening eight bedded high dependency unit के लिए staff nurse D H S S N H D U January twenty fourth को है, फर्स्ट फर्स्ट पेपर है, हंड्रेड हंड्रेड मार्क्स का पर्टिकुलर एम सी क्यूज आएँगे। इसमें जो है आपका logic logical reasoning, verbal, general awareness, midwifery, obstetric, gynaec community community health nursing और critical care nursing fundamental, community communicable disease, pharmacology, nutrition, first aid और nursing nursing administration and ward management, ये भी सेम आपका पर्टिकुलर Syllabus दिया गया है। फर्स्ट पेपर में आपका पर्टिकुलर सारे Syllabus एक जैसे हैं। इसी प्रकार आपका district health strengthening staff nurse D H S D S D H S N I H H D U का है, पर्टिकुलर सेम है, दस बजे पेपर है, हंड्रेड के एम सी क्यू और सेम इसका भी Syllabus रखा है। फिर आर बी एस के का है, आर बी एस के का पर्टिकुलर Syllabus आपका चेंज है। ये सेकंड सेकंड शिफ्ट का है। आर बी एस के में ए एन एम की पोस्ट जो है, R B S K A N M, इसका चौबीस तारीख को पेपर है, पेपर सेकंड। ये सुबह का पेपर जो है पेपर फर्स्ट है और शाम का पेपर पेपर सेकंड है। ट्वेल्व टू फोर आपका शिफ्ट रखी गई है। इसमें Syllabus फॉर पेपर टू, इसमें questionnaire and logical question and general awareness, current affair, seventy percent domain, community health nursing, nutrition, human body hygiene, mental health, primary health, primary care nursing, infection immunization and communicable disease, community health problems, primary medical care, first aid, first aid आपका कम्युनिटी हेल्थ प्रॉब्लम्स में आपका primary medical care, first aid और चाइल्ड हेल्थ नर्सिंग में, और health health centre management, midwifery, पूरा जो पर्टिकुलर एएनएम का Syllabus है ये पूरा इसमें दिया हुआ है। इसी प्रकार बीपीयू आपका है, बीपीयू का ब्लॉक अकाउंट मैनेजर का पोस्ट है, इसमें आपका जनरल सेम है, फर्स्ट पेपर है फेज़ टू का, फे, फेज़ वन ख़त्म है, फेज़ टू का फर्स्ट पेपर है। इसमें आपका शिफ्ट जो है दस से बारह रखी गई है। इसमें क्वेश्चन लॉजिकल रीजन है, verbal awareness, current affair, domain specific questions, account, book keeping, double entry, general ledgers, traders account, balance sheet, others का पर्टिकुलर इसमें दिया हुआ है। सेम इसी तरह का आपका डाटा, डाटा कम अकाउंट असिस्टेंट की सेम इसका Syllabus है। सेम इसी तरीके से आपका अकाउंटेंट की पोस्ट है, इसमें भी ये पर्टिकुलर सेम शिफ्ट या सेम Syllabus इसमें रखा गया है। फिर फेज़ टू का जो पर्टिकुलर फोर्थ, फोर्थ है वो डाटा अकाउंट, उसका भी सेम आपका Syllabus है। इसमें भी आपका फाइनेंस ऑफिसर का भी पर्टिकुलर, फाइनेंस और अकाउंटेंट का भी पर्टिकुलर सेम Syllabus रखा हुआ है। इसी तरीके से आपका S P M U district data cum account manager की पर्टिकुलर इसमें भी Syllabus सेम है। फेज़ वन और फेज़ टू में यही डिफरेंस है कि पर्टिकुलर सबका एक जैसा Syllabus है। इसी तरीके से आपका कॉन्ट्रेक्चुअल अकाउंटेंट और जितने भी डाटा अकाउंटेंट और न्यूट्रिशन फीडिंग आपका है पर्टिकुलर, इसमें सारी चीज़ें उसी में सेम रखी गई हैं। न्यूट्रिशन, न्यूट्रिशन फीडिंग वाले में जो पर्टिकुलर है Syllabus चेंज है, इसका भी ये टू टू फोर आपका एग्ज़ाम दिया गया है। आप एज़ पर उसके देख के पर्टिकुलर ये रिटन टेस्ट का शेड्यूल और Syllabus डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें food and nutrition and human development and child, child human nutrition, food science and public health and hygiene, nutrition and health education particular ये सारा Syllabus दिया हुआ है। इसी तरीके से मेडिकल ऑफिसर की पोस्ट है, मेडिकल, मेडिकल ऑफिसर में आपका Syllabus दिया हुआ है, general reasoning, general awareness of current affair, domain of specific oral, oral hygiene, dentistry and anatomy and pathology particular सारी जितने भी हैं उससे रिलेटेड दिया गया है। एमओ आयुष के लिए भी पर्टिकुलर सेम आपका अलग थोड़ा सा Syllabus है, ह्यूमन वो पर्टिकुलर है, सारी चीज़ें दी हुई हैं। इसी तरीके से सारा जो पर्टिकुलर है इसमें अलग-अलग Syllabus दिया हुआ है, अलग-अलग टाइमिंग है।
उसको आप लोग ध्यान से पढ़ें और सही से क्वेश्चंस के आंसर दें। जैसा कि यहाँ पर साइकोलॉजिस्ट का है, साइकोलॉजिस्ट आरबीएसके का है, इसमें general awareness, domain of specific question, basic basic of psychology and social social psychology, child psychology, clinical psychology and occupational psychology and behaviour का पर्टिकुलर जैसे दिया हुआ है, इसी तरीके से सबका अलग अलग सबका Syllabus दिया हुआ है। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा, मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक करें, साथ ही इस इंफॉर्मेशन को शेयर करें जिससे कि ये ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास इंफॉर्मेशन पहुंच पाए। साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही बेल आइकन ज़रूर दबाएं जिससे कि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपके पास आती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन में। जल्दी मिलते हैं। इसके कब इसका पर्टिकुलर एडमिट कार्ड डाउनलोड होना है, कब होना है, सारी चीज़ों की जानकारी मैं आगे आगे देता रहूँगा। धन्यवाद।